हेलो दोस्तों, आप सबका फिर से एक बार स्वागत है मेरे channel organic and hydroponic urban GrowPro पर। दोस्तों, आज हम बात करेंगे हमारे होम गार्डन या टेरेस गार्डन में उगाए गए बैंगन के पौधे में कौन किस तरह की केयर करनी चाहिए ताकि हमें बहुत ही अच्छी फल धारणा मिले और अच्छी क्वालिटी के फल भी मिले। दोस्तों, ये जो आप देख रहे हो, ये मेरे बैंगन के पौधे जिसको मैंने ग्रो बैग में उगाया है और इसको मैंने करीब 45 दिन पहले लगाया था। अभी आप देख सकते हो आप कि ये बैंगन के पौधे काफ़ी अच्छी बढ़वार पाए हुए हैं और इसमें बैंगन लगना भी शुरू हो गए हैं। यदि हम चाहें तो इसको नेचुरल तरीके से बढ़ने दे सकते हैं, पर क्योंकि हम इसको अगासी में या हमारे घर के बगीचे में उगाते हैं जहाँ हमारे पास जगह की कमी होती है, तो इसको हम यदि प्रूनिंग करें यानी इसकी छटाई करके इसको ट्रेन करेंगे तो हमें छोटी सी जगह में भी ये पौधे बहुत अच्छी उत्पादन देंगे। आज के इस वीडियो में मैं इसी बात की सारी माहिती आपको देने वाला हूँ, तो पूरी जानकारी पाने के लिए कहीं जाइएगा नहीं, जुड़े रहिएगा वीडियो के अंत तक। तो दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको बताया कि हमारे ग्रो बैग के प्लांट है जिसके लिए हमने इसको पहले 17-18 दिन नर्सरी में लगाया था और उसके बाद इसको यहाँ रिप्लांटिंग किया था। रिप्लांटिंग के बाद ये करीब और बीस पच्चीस दिन हो गए हैं और आप देख सकते हो प्लांट बहुत ही अच्छी तरह बढ़ रहा है। यदि आप इसको ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे ये जो आपको बैंगन है वो भी लगा हुआ मिलेगा। तो ये प्लांट अभी काफ़ी हेल्दी कंडीशन में है और आप देख सकते हैं उसके पत्ते भी अच्छे बढ़ रहे हैं, उसकी हाइट भी अच्छी हुई है। अभी इसको हमने जब लगाया था तब इसमें खाद की मात्रा अच्छी तरह मिक्स करके हमने ग्रो बैग भरे थे। हमने करीब बीस टका जितना काउडंग मैन्योर यानी गाय का गोबर का सड़ा गला खाद डाला था। आप चाहे तो इसमें कंपोस्ट भी डाल सकते हैं उतने ही क्वांटिटी में। और उसके बाद हमें इसमें हर महीने या डेढ़ महीने के बाद नीम की खली या दिवेल की खली डाल के इसको नरिश कर सकते हैं। ये प्लांट हमें काफ़ी लंबे समय तक फल देते रहेंगे। अब आप बात करते हैं कि इसको किस तरह छोटी सी जगह में मेंटेन करके ज़्यादा से ज़्यादा फल लिए जाए। तो दोस्तों, अभी आप देख सकते हो कि ये जो हमारा पौधा है जिसमें नीचे वाले पत्तों की हर डंडी में से नई फुटान आ रही है। यदि हम इन सारी फुटानों को बढ़ने देंगे तो हमारा पौधा बहुत झाड़ीनुमा हो जाएगा और उसकी काफ़ी सारी एनर्जी उसी ग्रोथ में चली जाएगी। इससे एक तो हमारा प्लांट में हवा की अवर जवर कम हो जाएगी और ज़्यादातर हमारा खाना इन डालियों को बढ़ाने में चला जाएगा और हमें कम फल मिलेंगे। तो हमें इसके लिए क्या करना पड़ेगा, ये जो भी जो नई शूट्स आ रही है, जो नीचे की शूट्स है उसको निकाल देना पड़ेगा।
उसके लिए क्या करना है, हम इस पौधे को ध्यान से देखेंगे तो आप देखिए, ये पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, छठी और सातवीं डाली, सातवीं आंख में से ये नई डाली अच्छी सी निकल गई है और आप यहाँ पे एक बैंगन भी देख सकते हैं। इसी तरह इस पौधे में देखेंगे तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छठी और सातवीं डाली में से फिर से एक बैंगन निकला है और नीचे काफ़ी सारी फुटान आई हुई है। ये उसका नेचुरल स्प्लिट है, यानी इसकी कुदरती रूप से ये डबल हुई है और ज़्यादातर पौधे में इसी तरह ये डबल होती है। ये वैरायटी के हिसाब से किसी में छः में, किसी में आठ में या किसी में सात में होगी। अपनी न्यूट्रिशन और वैरायटी दोनों को मिलकर छठे से आठवें पत्ते के बीच में ये स्प्लिट होती है। हमें आगे जब प्रूनिंग करना है तब उसको ध्यान में लेना है, पर इसके पहले हम इसके नीचे की सारी डालियों को रेगुलरली निकालते रहेंगे, जिसको हम वाटर स्प्राउट या पीला बोलते हैं, उसको हमें निकालता रहना पड़ेगा। तो हम इसको पीले को इस तरह मरोड़ के निकाल के साफ कर लेंगे ताकि हमारा ये जो तना है नीचे साफ रहे। अभी हम जो है ये यहाँ से फल धारणा हुई है, नेचुरल स्प्लिट हुआ है, इसके नीचे वाली डाली को अभी नहीं निकाल रहे हैं। इसको मैं आगे आपको बताता हूँ उसका क्या पर्पज़ है। तो इस तरह हम निकाल के सारे पीले साफ करके पौधे को इस तरह तैयार कर लेंगे। तो अभी हम बात करेंगे इसकी छटाई के बारे में। जैसे मैंने अभी आपको बताया कि मैंने जो नेचुरल स्प्लिट है उसका, उसके नीचे की एक शूट को छोड़ दिया है। अभी हमें पहले ये डिसाइड करना पड़ेगा हमें इसमें किस तरह की प्रूनिंग करनी है। इसमें ज़्यादातर दो तरह की प्रूनिंग होती है। एक जिसमें हम पौधे को ये दो तने पर बढ़ाते हैं और पौधा हल्का बेलनुमा होता है और ये दोनों जो तने हैं उसको हम ऊपर तक ले जा सकते हैं, जिसको हमें सपोर्ट देना पड़ता है। ये होगा बेलनुमा पौधा, जिसमें फ्रूट की संख्या तो थोड़ी कम आएगी पर फ्रूट की जो साइज़ है वो काफ़ी अच्छी आएगी। और जो दूसरा तरीका है, इसमें हम पौधे को तीन या चार तने पर बढ़ाएंगे और उसको पौधे को छोटा रखेंगे, जिसमें हमें काफ़ी सारे फ्रूट्स मिलेंगे। नंबर ऑफ फ्रूट्स इसमें बढ़ जाएंगे और उसकी साइज़ थोड़ी सी कॉम्प्रोमाइज़ होगी। दोनों तरीकों को अभी हम बारी-बारी समझते हैं। पूरी जानकारी पाने के लिए वीडियो को अंत तक देखें। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो मुझे लाइक ज़रूर करिए। मेरी दी हुई जानकारी उपयोगी लगे तो उसे शेयर ज़रूर करें और आपकी राय और सुझाव कमेंट बॉक्स में लिखें। और इसी तरह के वीडियो देखने के लिए नीचे मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आइए आप देखते हैं इस पौधे की प्रूनिंग हमें किस तरह करनी है।
इसमें सबसे पहले मैंने जो दो तरीके बताए उसमें से पहला तरीका है जिसमें बेलनुमा पौधा करना है। इसके लिए हमें क्या करना होगा कि हमारा पहला फल हो गया, इसके बाद ये जो दो शाखा है उसको हमें बचा के रखना है और इस पर जितने भी शूट्स जो पत्ते के नोट से आते हैं उसको निकालते रहना है। इस तरह हमारी ये जो पौधे सिर्फ दो तने पर बढ़ती रहेगी। इसके अलावा हमें कोई भी एक्स्ट्रा शूट उसमें नहीं रखनी है। ये बहुत ही सिंपल तरीका है, पर इसमें हमें मंडप का बनाने की थोड़ी ज़रूरत पड़ेगी। हम यहाँ पे वो पद्धति नहीं यूज़ करने वाले हैं क्योंकि हमने इसको मंडप में नहीं बनाना है। हम यहाँ पे इसको छोड़ के रूप में बढ़ाने वाले हैं। इसके लिए हम क्या करेंगे, अभी ध्यान से आप देखेंगे तो ये बैंगन आया है यहाँ पे एक, फिर एक और दूसरी, ये छोड़ के जो तीसरी है इसमें फूल बैठता है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, ये एक गांठ, दो गांठ और तीसरी गांठ में जहाँ पे फ्लावरिंग आती है, फूल आता है, उसके ऊपर से हमें इसको काट देना पड़ेगा। मैं एक नमूना आपको काट के दिखा रहा हूँ कि ये यहाँ पे इसकी नई फ्लावरिंग है, तो हम इसको यहाँ से काट लेंगे इस तरह, और इसमें जो नई फुटान आ रही है उसको भी निकाल देंगे। इसमें हम ये जो फूल बैठा है उसके नीचे जो फुटान आएगी उसको सिर्फ रखेंगे। इसी तरह इसमें भी करते जाएंगे। इसी तरह सारे पौधे को हम काटेंगे। तो ये देखिए, पहली गांठ, दूसरी पत्ती, तीसरी, यहाँ पे फ्लावरिंग आई है तो इसके ऊपर से हमें इसको काटना है। ये काट दिया। यहाँ पे जो शूट है इसको भी हम निकाल देंगे। पत्ते हमें नहीं निकालने हैं, खाली हमें फुटान निकालनी है। ये निकाल दिया। अभी हम इस शूट को बढ़ाएंगे, इस पर हमें फिर से फ्लावरिंग मिलेगी। इस पर भी ये करेंगे, जैसे फ्लावरिंग मिलेगी उसके ऊपर की जो पत्ते की गांठ है वो उसके ऊपर से हम काट लेंगे और नीचे की जो शूट है उसको आने देंगे। इस तरह हमें रेगुलरली प्रूनिंग करते रहना है ताकि हमारा पौधा, जैसे ये इतनी लंबाई का था अभी यहाँ हो गया, फिर से ये लंबाई यहाँ से हम काटेंगे, नीचे रह जाएगा, इतना रह जाएगा। इस पद्धति में आप तीन या चार तने उगा सकते हैं। तो इसमें हमने ये दो रखा है और ये जो मैंने तना रखा था नीचे के पत्ते में, ये हम रखेंगे। हम तीन तने पर इसको बढ़ाएंगे। आप चाहो तो इसमें से एक अच्छा कभी विगरस वाला निकलता है तो चौथा भी तना रख सकते हैं। तो ये हुई प्रूनिंग। इस तरह यदि आप करते हैं तो आपको बहुत ही सारे फल मिलेंगे इतनी सी छोटी जगह में, क्योंकि हम जो पौधे की जो एनर्जी है उसको पूरी डाइवर्ट कर रहे हैं उसकी शॉर्ट फ्लावरिंग लेने में, छोटी छोटी नोड पर फ्लावरिंग देने में। तो दोस्तों, आपको बैंगन के पौधे की छटाई का इस तरीका कैसा लगा वो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। और आप भी अपने घर के बगीचे के बैंगन के पौधे को अपनी मनपसंद प्रूनिंग मेथड सिलेक्ट करके कटिंग की तैयारी कर लीजिए। Happy growing.